ट्विटर से छटनी के मामले में एलन मस्क की मुश्किले और बढ़ सकती हैं क्योंकि कम्पनी से निकाले जाने पर ट्विटर की कुछ पूर्व महिला करमचारियों ने कोट का दर्वासा खटखटा है और एलन मस्क के खिलाफ मुकदमा कर दिया पूर महला करमचारियों ने आरोप लगाए कि एलन मस्क ने टुटर की छटनी प्रक्रिया में भीदभाव किया उन्होंने ये भी दावा किया कि कम्पनी से पुरुषों के मुकाबले महला करमचारियों को जादा निकाला गया पश्चिमी मीडिया के मुदाबिक सेंट फ्रेंसिस्को फेडरल कोर्ट में मस्क के खिलाफ याचिका दायर की गई जिसमें टुटर पर 47 प्रतीशत पुरुष करमचारियों के तुलना में 57 प्रतीशत महला करमचारियों को नौकरी से निकाले जाने का आरोप लगा महलाओ ने आरोप लगाए कि कंपनी खरीदने के बाद उनकी प्रतिभा को नजर अंदास किया गया यही वज़ाए कि पुरुष की तुलना में जादा महला करमचारियों ने नौकरी खुई बिजनस लोन के लिए बैंक गए तो बिजनस प्लान दिखाईये करके पूछते हैं बिजनस प्लान कैसे करना है इसे प्रैक्टिकली सीखना है तो फ्रीडम आपको अभी डाउनलोड करें माका हो गया जिससे पूरे अलाके में अफरा तफ्री मज़ गई आँक की लप्टों में लाखो रुपए का सामान जलकर राख हो गया मौकी पर पहुचे दंकल करमियों ने कड़ी मशक्कत के बाद आँक पर काबू पाया मुंबाई पूलस ने बैंको के बाहर से AC के कंप्रेसर चुराने वाले गिरहों का परदाफाश किया दो लोगों को गिरफतार किया चिन पर बैंको के बाहर से AC का कंप्रेसर चुराने का आरोप है और उसका एक CCTV फुटेज भी सामने आया जिसमें एक चोर बैंक के बाहर लगे AC के कंप्रेसर को निकालता हुआ नजर आया कंप्रेसर का वजन जादा होने के वज़े से वो से धकेलते हुए सड़क के कोने तक लिया आया आरोपे के जिसके बाद वो अपने साथी की मदद से उसे वहां से चुरा कर ले गया पुलिस ने बताया कि फिस्ट छे महिने से कई बैंकों से कंप्रेसर चोरी की शिकायत मिल रही थी, जिसके बाद उन्होंने वहां लगे क्यामरों को खंगाला शुरू किया, जिसकी मदद से उन्होंने इन चोरों को पकड़ा. पुलिस ने उस आदमी को भी गिरफतार कर लिया